नमस्कार दोस्तों, political netaji में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, नॉर्मली एक समस्या रहती है कई डॉग्स लवर को, यानी जो कुत्ते बहुत पसंद करते हैं, कुत्ते पालते हैं, अगर वो कहीं जर्नी पे जाते हैं तो उनको छोड़ के भी नहीं जा सकते और साथ लेके जाना है तो किस प्रकार के नियम है, ले जा सकते हैं कि नहीं, ये बहुत बड़ी समस्या रहती है उनके साथ। तो चलिए आइए आज जानते हैं कि डॉग्स की बुकिंग कैसे की जाती है indian railway में, कैसे आप उसे साथ ले जा सकते हैं, उसके क्या नियम है, संक्षिप्त में जानने का प्रयास करेंगे। दोस्तों, किसी भी डॉग्स को लेके जाने के लिए यात्री के साथ एसी फर्स्ट क्लास में पैसेंजर अपने साथ एक कुत्ता बुक करके ले जा सकता है। यानी अगर आपका फर्स्ट क्लास एसी का टिकट है तो उसमें आप अपने साथ एक कुत्ता ले जा सकते हैं। हाँ, उसके लिए आपको परमिशन की आवश्यकता पड़ेगी। दूसरा, चार बर्थ या दो बर्थ का कंपार्टमेंट या कूपे, उसे आप आरक्षित करवा सकते हैं और उसके बाद परमिशन ले सकते हैं। हालांकि अन्य श्रेणियों में, भले ही वो सेकेंड एसी हो, थर्ड एसी हो, स्लीपर हो, अन्य श्रेणियों में कुत्ते को ले जाने की अनुमति नहीं है। मिनिमम वेट जो काउंट किया जाता है किसी भी डॉग का, वो 60 केजी के स्केल पर होगा और मिनिमम चार्ज थर्टी रुपीज़ चार्ज किया जाता है। इसके अलावा अगर कोई ब्लाइंड या अंधा पैसेंजर है तो सीइंग आई, सीइंग आई के रूप में एक कुत्ता फर्स्ट क्लास में बुक करके ले जा सकते हैं। उसके लिए मिनिमम वेट का जो काउंट का स्केल होगा वो थर्टी के जी होगा और मिनिमम चार्ज थर्टी रुपी। इसके अलावा दो परसेंट का डेवलपमेंट चार्जेस और पाँच परसेंट का जीएसटी के रूप में एक्स्ट्रा चार्जेस भी चार्ज किया जाता है। ये तो हो गया आपका फर्स्ट क्लास में अगर आपका टिकट है तो। मान लीजिए आपके पास फर्स्ट क्लास में टिकट नहीं है, लेकिन आपको ले जाना है कुत्ता और आप अन्य श्रेणी में ट्रैवल कर रहे हैं, अन्य क्लासेस में ट्रैवल कर रहे हैं, तो उस सिचुएशन में यात्रियों को ऑप्शन दिया गया है BRAKE VAN में, यानी गार्ड डिब्बे में ले जाने की अनुमति दी गई है। उसमें आपको कुत्ता को BRAKE VAN के लिए बुक करना होगा, जो किसी भी श्रेणी के यात्री dog box में कुत्ता बुक करके ले जा सकते हैं। इसके लिए एक फॉर्म, जिसे रेलवे में फॉरवर्डिंग नोट कहा जाता है, forwarding note form number C O M six two seven F भर कर देना पड़ेगा। फॉरवर्डिंग नोट फॉर्म में कुत्ते की सही कीमत बताई जानी चाहिए और ये इसलिए होता है कि मान लीजिए अगर आप ऐसा बताते हैं और किन्हीं कारणों से कोई घटना घटित होती है तो उसका वाजिब मुआवजा दिया जा सके। और इसके लिए पैसेंजर एक्स्ट्रा प्राइस पर परसेंटेज चार्ज पे करके ले सकता है यह सुविधा। अब परसेंटेज चार्ज देने पर रेलवे की जिम्मेदारी घोषित मूल्य तक होगी, नहीं तो अगर किसी प्रकार की घटना होती है और आप परसेंटेज चार्जेस नहीं पे करके कर रहे हैं तो एक सौ बीस प्रति कुत्ते के हिसाब से रेलवे की जिम्मेदारी होती है। कुत्ते का रंग, नस्ल, फॉर्म पर कंप्लीटली पूरी डिटेल लिखी होनी चाहिए। गले में पट्टा और जंजीर तथा गले में लेबल लगा होना चाहिए। ब्रेक यान में कुत्ते का वजन मिनिमम 30 केजी से काउंट होगा और एसी में 60 केजी से काउंट होता है, जो कि मैंने पहले बता दिया है। कुत्ते के भोजन और पानी की व्यवस्था मालिक स्वयं करेगा और डॉग बॉक्स में उसका वहन किया जाएगा, यानी डॉग बॉक्स में ब्रेक यान में जाएगा। अगर आप अन्य श्रेणी में यात्रा कर रहे हैं और अपने साथ नहीं ले जा पा रहे हैं और फर्स्ट क्लास श्रेणी के यात्री नहीं हैं और फर्स्ट क्लास श्रेणी के यात्री हैं तो भी नहीं ले जाना चाहते हैं तो डॉग बॉक्स में आप बुक कर सकते हैं। अब अगर आपने कुत्ता बिना बुक किए ले जाने का प्रयास किया तो 60 इंटू सिक्स यानी 60 के जी का जो स्केल है एसी के लिए, ये मैं एसी के लिए बता रहा हूँ, फर्स्ट एसी के लिए 60 का जो स्केल है उसका सिक्स टाइम्स चार्ज किया जाता है, जो मिनिमम फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्ट होकर मैक्सिमम का लिमिट हालांकि यहाँ पे नहीं बताया गया है, तो मिनिमम फिफ्टी रुपीज़ से वो चार्ज किया जाएगा। वो देखा जाएगा कितने किलोमीटर्स, कितने डिस्टेंस से आप ला रहे हैं, कहाँ से कहाँ की जर्नी के लिए, उस हिसाब से आपको चार्ज किया जाएगा। अन्य श्रेणियों में पाए जाने पर थर्टी के जी के स्केल इंटू सिक्स से चार्ज किया जाएगा। एसी, फर्स्ट एसी के लिए सिक्सटी के जी के स्केल से और अन्य श्रेणियों के लिए थर्टी के जी के स्केल में चार्ज किया जाएगा। हाँ, अंधे व्यक्तियों के परिप्रेक्ष्य में थर्टी के जी के ही स्केल में चार्ज किया जाएगा। तो ये थी छोटी सी जानकारी कि अगर आप डॉग लवर हैं, कुत्ते पसंद करते हैं, पालते हैं, ट्रैवल करना चाहते हैं और साथ में उन्हें लेके जाना चाहते हैं तो किस तरीके से आप ले जा सकते हैं और नहीं बुक करके ले जाने पे किस प्रकार का फ़ाइन आपको किया जा सकता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।